नमस्कार दोस्तों, <clears throat> आज की वीडियो के अंदर हम जर्मनी अपडेशंस के बारे में डिस्कस करेंगे, specially free study in Germany, उसके बारे में हमारी डिस्कशन रहेगी। इसके अंदर हम यूनी असिस्ट, एपीएस, टेस्ट एस ऐसी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो मेरी जितनी भी आप वीडियोस उठाकर देखेंगे जर्मनी से रिलेटेड, उनमें मैंने सिर्फ एक ही चीज़ वर्ड यूज़ करता हूँ। अगर आपने जर्मनी में जाना है, आपकी प्रोफाइल है, तो go for free study instead of paid study. अब जितनी भी हमारी वीडियोस देखेंगे, आपकी अभी प्रोफाइल अप्रोप्रिएट नहीं है, आपके परसेंटेज ही पचास परसेंट है, पचपन परसेंट है, आइल्स में साढ़े पाँच बैंड है, तो फिर प्राइवेट यूनिवर्सिटी मिलेगी। प्राइवेट में जाने से पहले भी आपने प्रॉपर प्रिकॉशंस लेने हैं। वो प्रिकॉशन क्या है, आपने कम से कम फीस भेजनी है यूनिवर्सिटी को, कम से कम मीन्स दो हज़ार से लेकर तीन हज़ार यूरो से ज़्यादा नहीं भेजनी है। बाकी जितनी भी फीस है, आपका जब वीज़ा ग्रांट हो जाता है, आपने यूनिवर्सिटी को वहाँ जाकर पे करनी है। अगर आ, ऐसी सर्विस आपका एजेंट्स आपको प्रोवाइड करता है तो then आपने जो अपना वीज़ा है जर्मनी का उस कंसल्टेंट के थ्रू अप्लाई करवाने की कोशिश करनी है। दूसरा, हमारे पास क्या बेनिफिट है, हम पंद्रह हज़ार रुपये एडवांस में लेते हैं, और अगर आपका पब्लिक यूनिवर्सिटी से एडमिशन आता है पंद्रह से बीस हज़ार रुपये एडमिशन के बाद में है। अगर प्राइवेट से आता है तो प्राइवेट में हम कोई भी एडमिशन के बाद फीस नहीं लेते हैं, लेकिन जब वीज़ा ग्रांट होता है उसके बाद हमारी फीस रहती है, चाहे प्राइवेट की है चाहे आप वहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में जा रहे हैं। तो ऐसी कोई सर्विस देता है उसके थ्रू अप्लाई करने की कोशिश करें। अभी आते हैं एपीएस के ऊपर। अभी एपीएस जब इंट्रोड्यूस हुआ था तो उसमें क्या था कि एडमिशन के टाइम क्या एपीएस की रिक्वायरमेंट रहती है, इसके बारे में बच्चे क्वेश्चन पूछ रहे थे। उसमें हमने क्लियर किया था at the time of admission there is no need for APS, but इसके अंदर एक इंटेरोगेशन आ गया है। जर्मनी गवर्नमेंट ने जो एपीएस है तीन कंट्रीज के लिए इंट्रोड्यूस किया था, कौन सी है? चाइना, वियतनाम और इंडिया। चाइनीज और वियतनामी स्टूडेंट्स के लिए जो एपीएस है at the time of admission hundred percent mandatory है। अभी इंडियन स्टूडेंट्स के लिए भी क्वेश्चंस आ रहा है बार बार, तो इंडियन स्टूडेंट्स के लिए भी 80 से 90 परसेंट यूनिवर्सिटीज, पब्लिक यूनिवर्सिटीज की मैं डिस्कस कर रहा हूँ, leave it about the private university, they are not bothered. तो वहाँ की 80 से 90 परसेंट यूनिवर्सिटीज है, they are asking for the APS. तो एपीएस के बिना आपका अभी एडमिशन प्रोसेस नहीं हो पाएगा वहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में, अगर आपने पढ़ने के लिए जाना है। क्योंकि हमने बच्चों की बीपीडी करवाते हैं। बीपीडी क्या है? आपकी इक्विवेलेंसी है, जहां आपके डॉक्यूमेंटों को रिकॉग्नाइज करवाना होता है, जहां आपकी ग्रेडिंग क्या है इंडिया की जर्मनी ग्रेडिंग के अकॉर्डिंग, उसको हम बीपीडी कहते हैं। बीपीडी कौन करता है? यूनी असिस्ट करती है। यूनी असिस्ट में हम नंबर ऑफ एप्लीकेशंस भेजते हैं, लेकिन अभी जितने भी स्टूडेंट्स की हमने बीपीडी डाली है वहां पर, तो हर एक स्टूडेंट की उन्होंने एपीएस की रिक्वायरमेंट कर ली है कि अभी आप हमारे पोर्टल के ऊपर या हमें ईमेल के ऊपर एपीएस भी भेजें, there after we can process, जहां thereafter we can forward your application for admission to the respective university जहां पर आपने अप्लाई किया है, उसके विदाउट हम आपकी एप्लीकेशन को प्रोसेस नहीं करेंगे। तो it means अगर आप इंडियन स्टूडेंट हैं आपका एडमिशन थ्रू यूनिअसिस्ट है तो एपीएस साथ में अभी लगाकर भेजने की कोशिश करें। Being a technical, being a number of applications डालते हैं, जब भी कोई भी प्रॉब्लम हमारे पास आती है तो हम इमीडिएटली स्टूडेंट्स को बताने की कोशिश करते हैं। तो अभी क्वेश्चंस आते हैं बच्चों के, सर मैं स्टूडेंट कोलीग क्या कहते हैं जो फाउंडेशन प्रोग्राम है वहाँ की प्राइवेट यूनिवर्सिटी में करने के लिए जा रहा हूँ, तो क्या वो ठीक है? मैं 100% स्ट्रांगली उसको रिकमेंड नहीं करता हूँ। क्या स्टूडेंट कोलीग क्यों प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में? क्योंकि फीस देनी पड़ेगी, इंग्लिश में होगा तो उसका कोई बेनिफिट नहीं है। और स्टूडेंट कोलीग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, उसके लिए स्ट्रांगली रिकमेंडेशन है आप अपनी तेरह साल की स्टडी करके डायरेक्टली बैचलर में एडमिशन लें, इंस्टेड ऑफ जर्मन लैंग्वेज सीखना जहाँ वहाँ पर एक साल जाकर फाउंडेशन या स्टूडेंट कोलीग करना। तो this is my personal recommendation है हर एक स्टूडेंट के लिए जिन्होंने जर्मनी में क्या करने के लिए जाना है, bachelor degree entirely totally free of cost करने के लिए जाना है। तो कौन से बच्चे? वो बच्चे जिनकी परसेंटेज पर पैंसठ से ज़्यादा है, वो वाले बच्चे ये चीज़ें करें अगर वहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में जाना है। और रिकमेंडेशन क्या है कि वो बच्चे अपना आइल्स ज़रूर करें साथ में, ताकि आपको अच्छे से अच्छे ऑप्शन और अच्छी से अच्छी लोकेशन और अच्छी से अच्छी यूनिवर्सिटीज़ मिल पाए। तो अगर आप बैचलर के स्टूडेंट हैं, फिर बता दिया आपके लिए प्रिकॉशंस, तेरह साल की स्टडी एक साल इंडिया में लगाएं। और आप क्या कर सकते हैं, हाँ वो टेस्ट होता है, वो टेस्ट का नाम है जेई मेन और एडवांस। अगर वो दिया हुआ है जेई मेन और एडवांस तो आपकी तेरह साल की स्टडी भी बच सकती है। आप बारह साल के बाद अपनी ट्वेल्थ पीसीएम से की हुई है, आपने जेई मेन और एडवांस दिया हुआ है, तो आप डायरेक्टली वहां पे बैचलर डिग्री में एडमिशन ले सकते हैं। तो उनके लिए सिर्फ आइल्स और क्या करना है, टेस्ट एस। टेस्ट एस सिर्फ आपने अपेयर्ड होना है, जितने भी नंबर आ गए देर इज नो बॉदर्ड। तो उसके बाद वो लगेगा आपकी एप्लीकेशन के साथ, फिर आगे फर्दर प्रोसेस होगा। तो ये मैंने सारे के सारे बैचलर वाले स्टूडेंट्स के लिए बता दिए। एपीएस, एपीएस तो आपने जब आपने अपना क्या कर लिया, जब आपने अपनी एजुकेशन गेन कर ली है, जर्मनी में जाना है, तो इमीडिएटली एपीएस के लिए डालें। विदाउट एपीएस ना तो अभी एडमिशन आ पाएगा, जो मैंने अभी सिचुएशंस बताई हैं, ना ही आगे आप अपना वीजा अप्लाई कर पाएंगे। तो चाहे आप बैचलर के स्टूडेंट हैं, चाहे आप मास्टर के स्टूडेंट हैं, चाहे आप पीएचडी के स्टूडेंट हैं, पढ़ने के लिए वहां पर जा रहे हैं, तो APS from the first day start करना है। एपीएस जो आपका है वो इंटायर लाइफ के लिए वैलिड है जर्मनी में, तो दिस इज द बेनिफिट. उसके बाद एडमिशन करवाना है, कोई वीजा अपॉइंटमेंट लेनी है, Crown Immigration आपकी इमीडिएटली हेल्प कर सकती है। और इवन आपका केस ऑलरेडी जर्मनी से रिफ्यूज हो चुका है, लेकिन आपकी प्रोफाइल अप्रोप्रिएट है, तो Crown Immigration आपका वीजा जर्मनी गवर्नमेंट से थ्रू अपील भी दिलवा सकती है, बट कंडीशन यही है कि आपकी प्रोफाइल कैसी है।
तो इवन आपने वहाँ पर ऑलरेडी पहुँच चुके हैं जर्मनी के अंदर, आप अपनी कोई यूनिवर्सिटी चेंज करवाना चाहते हैं तो Crown Immigration उसमें भी आपकी हेल्प कर सकती है। आप पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में आना चाहते हैं, जब पब्लिक यूनिवर्सिटी से अपनी लोकेशन अनदर पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में करवाना चाहते हैं, उसमें भी हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। आप ऑलरेडी इनसाइड ईयू कंट्री में हैं एज ए स्टूडेंट या किसी भी रेजिडेंसी परमिट के ऊपर है और जर्मनी में एज ए स्टूडेंट आना चाहते हैं तो Crown Immigration उसकी में भी हेल्प कर सकता है। आप वर्ल्ड की किसी भी कंट्री के अंदर हैं और जर्मनी में एज ए स्टूडेंट आना चाहते हैं तो हम आपके एडमिशन में वहाँ पर भी ऑनलाइन सारा प्रोसेस आपको करवा कर दे सकते हैं। आपका एडमिशन, आपका वीज़ा असिस्टेंस, आपके अपॉइंटमेंट, डॉक्यूमेंटेशन पार्ट, सारे का सारा, क्योंकि Crown Immigration के पास वर्ल्ड वाइड कंट्री से स्टूडेंट्स हैं, those are taking our service for admission in world wide countries, चाहे कोई जनरल स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने कोई इंजीनियरिंग करनी है, ह्यूमैनिटी में करना है, इंजीनियरिंग, चाहे किसी ने कोई मेडिकल में कुछ करना है, तो उनको हम हेल्प करते हैं। जर्मनी से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी टेक्निकल क्वेरीज है तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। Crown Immigration के चैनल के ऊपर जर्मनी से रिलेटेड नंबर ऑफ वीडियोस, अगर उनको भी देखना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को ब्राउज करके देख सकते हैं। लास्ट यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो चलेगी उसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.